अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर के अंदर हम Cell Signaling के टॉपिक को डिस्कस करेंगे। याद रखिए, हमारी बॉडी के अंदर जितने भी सेल्स होते हैं वो एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं, यानी सेल्स का सेल्स के साथ इंटरेक्शन होता है और इसी इंटरेक्शन की वजह से हमारी बॉडी कोऑर्डिनेट वे में काम करती है। फॉर एग्जांपल, अगर आपका पाँव किसी नोकीली चीज़ पर आ जाता है तो आपके ब्रेन को कैसे पता चलता है? वो नोकीली चीज़ पर जो सेल्स होते हैं वो सिग्नल सेंड करते हैं आपके ब्रेन को और आपका ब्रेन उसके अकॉर्डिंग रिस्पॉन्स देता है। ठीक है, सो नोकीली चीज़ पर जो पाँव का हिस्सा लगा है उसने स्टिमुलस को फील किया है और उस स्टिमुलस को सेंड किया है ब्रेन की तरफ। ब्रेन ने क्या किया है, उसके अकॉर्डिंग रिस्पॉन्स दिया है, आपने पाँव जल्दी से उस नोकीली चीज़ से हटा दिया है। सो इस तरीके से आपकी बॉडी रिस्पॉन्ड कर रही होती है। और ये तो एग्जांपल है एक इलेक्ट्रिकल स्टिमुलस की होगी। ठीक है, इसके अलावा हमारी बॉडी के अंदर कुछ केमिकल सिग्नल्स भी ट्रैवल कर रहे होते हैं, यानी केमिकल के ज़रिए भी स्टिमुलस को हम हमारी बॉडी कंट्रोल कर रही होती है। जैसे कि हमारी बॉडी के अंदर जो ग्लूकोज का लेवल है उसकी मेंटेनेंस थ्रू केमिकल हो रही होती है, हार्मोन्स की मदद से हो रही होती है। इसी तरीके से कुछ और केमिकल्स भी होते हैं, जैसे न्यूरोट्रांसमीटर हो गए, जो कि आपके नर्व इम्पल्स के अंदर ही रोल प्ले करते हैं, उसकी तरफ नहीं जाते। स्पेसिफिकली आज हम Cell Signaling को स्टडी करेंगे। सो एक एग्जांपल Glucagon की मदद से स्टडी करेंगे। Glucagon का काम क्या होता है? ग्लूकोज के लेवल को हमारी बॉडी के अंदर मेंटेन रखना, राइट। सो सबसे पहले तो समझते हैं कि Cell Signaling क्या है। Cell Signaling एक मालिक्यूलर मैकेनिज्म है, यानी मालिक्यूल्स की मदद से होने वाला एक मैकेनिज्म है जिसकी मदद से आपकी बॉडी डिटेक्ट करती है स्टिमुलस को या उस स्टिमुलस के अगेंस्ट रिस्पॉन्स देती है। और एग्जांपल मैंने आपको बता दी, जैसे आपके बॉडी के पाँव वाले सेल्स ने डिटेक्ट किया स्टिमुलस को, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंग रिस्पॉन्स दिया आपके ब्रेन के सेल्स ने, राइट, आपने पाँव हटा दिया। सो इस तरीके से आपकी बॉडी के Cell Signaling का काम, आपकी बॉडी के सेल्स Cell Signaling का फंक्शन परफॉर्म कर रहे होते हैं। और ये Cell Signaling आपके बॉडी के अंदर के सेल्स के दरमियान कम्युनिकेशन के ज़रिए भी हो रहे होते हैं। सो Cell Signaling के दो टाइप्स हैं, chemical signal, electrical signal. Electrical signal यानी नर्व इम्पल्स की फॉर्म में होता है और केमिकल सिग्नल्स में हमारे पास हार्मोन्स आ जाते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर, ये जो सिग्नल्स हैं यानी केमिकल की मदद से जो सिग्नल्स हो रहे होते हैं, पास हो रहे होते हैं दूसरे सेल्स की तरफ, उन्हें हम केमिकल सिग्नल्स बोलेंगे, राइट। सो होपफुली आपको Cell Signaling का कॉन्सेप्ट समझ आ चुका होगा। बहुत सिंपल है, जैसे मोबाइल के अंदर अगर सिग्नल होता है, हम किसी दूसरे बंदे को मैसेज सेंड कर सकते हैं और वो मैसेज रीड करके कोई रिस्पांस देता है। सो Signaling यही कॉन्सेप्ट आपने लेना है। ओके, सो एक्चुअल में ये मैकेनिज्म होता है कि कैसे है, हम यहाँ पर फोकस रखेंगे chemical signal की तरफ, Electrical signal को टच नहीं करते, chemical signal को हम स्टडी करेंगे और एग्जांपल भी इसी की स्टडी करेंगे। सो chemical signal कैसे काम करता है ये देखते हैं। यानी हमारी बॉडी के अंदर कुछ स्पेसिफिक सेल्स होते हैं जो स्पेसिफिक टाइप के केमिकल्स प्रोड्यूस करते हैं, वो हार्मोन्स हो सकते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर हो सकते हैं। सो ऐसे सेल्स जो केमिकल्स को प्रोड्यूस करते हैं और उन्हें सेंड करते हैं ब्लड के ज़रिए या वैसे सेल टू सेल उन सिग्नल्स को सेंड करते हैं, उन सेल्स को सेंडिंग सेल्स हम कह सकते हैं। ठीक है, सो, यहाँ पर एक सेल है, लेट्स से इसने कुछ सिग्नल्स जो हैं वो in the form of chemicals release किए हैं। सो ये एक सेंडिंग सेल आ गया और ये जो सिग्नल रिलीज़ होता है, जो केमिकल रिलीज़ होता है, वो केमिकल हार्मोन हो सकता है, न्यूरोट्रांसमीटर हो सकता है। इस केमिकल को ligand कहा जाता है। याद रखिए इस केमिकल को क्या कहा जाता है, ligand. क्लियर हो गया। It could be hormone, it could be neurotransmitter. Okay, ये ligand क्या करते हैं, स्पेसिफिक टाइप के सेल के ऊपर जाकर अटैच होते हैं, यानी हर सेल की तरफ नहीं जाते। लेट्स से अगर आप Glucagon की सिक्रीशन कर रहे हैं, ठीक है, वो कहाँ से और होता है मैं आपको बताऊंगा, यहाँ पर सिंपली मैं आपको बता रहा हूँ। लेट्स से आपने, आपके किसी सेल ने Glucagon की सिक्रीशन की, ठीक है, और वो Glucagon का, अ, जो ligand मालिक्यूल है, जो हार्मोन है, वो सिर्फ उस सेल के ऊपर जाकर अटैच होगा जिस पर उसके अकॉर्डिंग कोई रिसेप्टर मालिक्यूल मौजूद होगा। सो यहाँ पर इस सेल के ऊपर रिसेप्टर मौजूद है, रिसेप्टर मौजूद है इस ligand को रिसीव करने का। तो आप देख पा रहे हैं इसकी शेप कैसी है, राउंड सी है। सो ये वाला मालिक्यूल जहाँ पर आकर इस रिसेप्टर के साथ फिट हो सकता है और अब ये वाला सेल इस रिसेप्टर के, अ, अटैचमेंट के बाद कोई स्पेसिफिक रिस्पॉन्स देगा, यानी इस सेल के अंदर अब क्या होगा, कोई रिस्पॉन्स होगा और वो रिस्पॉन्स उस ligand के अकॉर्डिंग होगा, यानी वो सिग्नल क्या करवाना चाह रहा है इस सेल से। सो ये सेल उसके अकॉर्डिंग कोई रिस्पॉन्स देगा, ठीक है। सो ये रिसेप्टर सिर्फ स्पेसिफिक सेल्स के ऊपर मौजूद होते हैं जिन सेल्स ने वो फंक्शन परफॉर्म करना होता है। फॉर एग्जांपल, सो ऐसा सेल जिसके ऊपर स्पेसिफिक रिसेप्टर मौजूद होते हैं उन्हें टारगेट सेल्स कहा जाता है। सो सेंडिंग सेल से, अ, सिग्नल ट्रैवल किए और टारगेट सेल्स के ऊपर जाकर वो सिग्नल अटैच हुए और उस सेल ने फिर उन सिग्नल अटैचमेंट के बाद उस सेल ने कोई रिस्पांस दिया। सो यहाँ पर कुछ और टाइप का सेल है, ठीक है, और इसके ऊपर आप देख पा रहे हैं जो रिसेप्टर मालिक्यूल है उसकी शेप थोड़ी डिफरेंट है। सो ये राउंड मालिक्यूल जो ligand है ये यहाँ पर अटैच नहीं हो सकता, तो हम कह सकते हैं कि इस सेल पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। सो ये नॉन टारगेट सेल है। क्लियर हो गया। सो ये फंक्शन कैसे परफॉर्म हो रहा होता है रिसेप्टर में, थोड़ा सा यहाँ पर हाईलाइट कर लेते हैं। लेट्स से ये सेल है और इस सेल के ऊपर ligand आकर अटैच हुआ और ये ligand कोई हार्मोन हो सकता है, कोई न्यूरोट्रांसमीटर हो सकता है, ठीक है। जैसे ये अटैच हुआ इस रिसेप्टर के साथ, सो ligand और रिसेप्टर का आपस में एक इंटरेक्शन बिल्ड हुआ, राइट, इनका एक इंटरेक्शन बिल्ड हुआ और इस रिसेप्टर के ज़रिए अंदर सेल के अंदर कुछ सेकेंडरी चेंजेस आई, ठीक है। एक pathway एक्टिवेट हुआ, यानी कुछ एक एंजाइम एक्टिवेट हुआ, उसने दूसरे एंजाइम को एक्टिवेट किया और करते करते उस ligand के अकॉर्डिंग रिस्पांस क्रिएट हुआ। कैसे क्रिएट होता है ये हम डिटेल से अभी देखने वाले हैं। सो रिस्पांस इस तरीके से चलता है। सो अंदर एक इंट्रासेलुलर हम इसे कह सकते हैं, ligand की मदद से इंट्रासेलुलर रिस्पांस एक्टिवेट हो जाता है। सेल के अंदर का रिस्पांस एक्टिवेट हो जाता है और वो सेल क्या करता है, उस स्टिमुलस के अकॉर्डिंग रिस्पांस दे रहा होता है, राइट। सो कुछ सिग्नल्स जो chemical signals होते हैं वो शॉर्ट रेंज के होते हैं और कुछ लॉन्ग रेंज के होते हैं। शॉर्ट रेंज में हमारे पास एग्जांपल आ जाती है, यानी जो न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं जो नर्व सेल से, एक नर्व सेल से दूसरे नर्व सेल की तरफ जाते हैं। सो दो नर्व सेल्स आपस में ज्वाइंट हुआ होते हैं, आप जानते हैं साइनेप्स की मदद से। सो यहाँ पर एक नर्व सेल का एंड है, ठीक है, वहाँ पर न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज़ हो रहे हैं। न्यूरोट्रांसमीटर क्या हैं? बेसिकली ligand हैं, राइट, ये ligand है। सो यहाँ पर इस नर्व सेल ने न्यूरोट्रांसमीटर को रिलीज़ किया, दूसरे नर्व सेल के एंड पर क्या है, रिसेप्टर मालिक्यूल्स हैं, और ये रिसेप्टर मालिक्यूल्स क्या करते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर को रिसीव करते हैं और उस सिग्नल को आगे फिर सेंड करते हैं। तो आप देख पा रहे हैं एक सेल से दूसरे सेल के दरमियान एकदम से जो है ट्रांसमिशन हो रही है। सो ये short range signal होता है। लेकिन कुछ सिग्नल्स ऐसे होते हैं जो लॉन्ग रेंज सिग्नल्स होते हैं, और लॉन्ग रेंज सिग्नल्स यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ, कुछ सिग्नल्स लॉन्ग रेंज के होते हैं और इसकी एग्जांपल मैं आपको दे देता हूँ। For example F S H, follicle stimulating hormone, आप जानते हैं कहाँ से रिलीज़ होता है, पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज़ होता है, राइट। पिट्यूटरी ग्लैंड इस हार्मोन को रिलीज़ करता है और ये हार्मोन फिर जाकर ओवरीज में, ओवरीज में जाकर ओव्यूलेशन का फंक्शन परफॉर्म करवाता है। तो आप देख पा रहे हैं आपके ब्रेन के एक हिस्से में, एक हिस्से से हार्मोन रिलीज़ हुआ और वह कहाँ पर गया, ओवरीज पर जाकर उसने इफेक्ट डाला। तो आप देख पा रहे हैं लॉन्ग रेंज, रेंज ये सिग्नल हो गया, राइट। सो लॉन्ग रेंज जो सिग्नल्स होते हैं वो मोस्टली हार्मोन्स होते हैं और हार्मोन्स मोस्टली ब्लड के थ्रू ट्रेवल करते हैं, राइट। सो एंडोक्राइन सेल्स होते हैं आपकी बॉडी के अंदर जो स्पेसिफिक सिग्नल सिक्रीट करते हैं और वो सिग्नल्स क्या करते हैं, ब्लड के अंदर इंटर करते हैं और ब्लड के ज़रिए वो ट्रेवल करते हैं through out the body, right. और जहाँ पर जाना होता है टारगेट सेल्स वहाँ पर मौजूद होते हैं जिनके ऊपर स्पेसिफिक रिसेप्टर होते हैं, उस रिसेप्टर को, रिसेप्टर की मदद से वो स्पेसिफिक सिग्नल को रिसीव करते हैं और रिस्पॉन्स देते हैं अकॉर्डिंगली। तो आइए एग्जाम्पल के ज़रिए समझते हैं। Let's say आपकी बॉडी के अंदर ग्लूकोज का लेवल ड्रॉप हो चुका है, राइट। अगर हाई होता है तो इंसुलिन इफेक्ट डालता है। यहाँ पर हम ड्रॉप वाला केस स्टडी करेंगे जिसमें Glucagon आता है। सो let's say आपकी बॉडी के अंदर ग्लूकोज का लेवल, ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल ड्रॉप हो चुका है और आप जानते हैं आपकी बॉडी के अंदर लिवर के अंदर ग्लूकोज ग्लाइकोजन की फॉर्म में स्टोर होता है, राइट। सो अगर हम उस ग्लाइकोजन को तोड़कर ग्लूकोज में कन्वर्ट कर दें तो और ग्लू-, ग्लूकोज को फिर ब्लड के अंदर रिलीज़ कर दें तो आपकी बॉडी का ग्लूकोज लेवल होम्योस्टेसिस कंडीशन में आ जाएगा या स्टेबल हो जाएगा, हम सिंपली कह सकते हैं। सो ये काम कौन करवा रहा होता है? Glucagon हार्मोन करवा रहा होता है। यानी आपके लिवर के सेल्स को इंस्ट्रक्शन देता है Glucagon हार्मोन के, अ, ग्लू-, ग्लाइकोजन को ब्रेक डाउन करो, ग्लूकोज में कन्वर्ट करो और ग्लूकोज को रिलीज़ करो इनटू द ब्लड। सो आपके पेनक्रियाज के अल्फा सेल्स के अंदर Glucagon सिक्रीट होता है, अल्फा सेल्स के अंदर, ठीक है। अल्फा सेल्स क्या करते हैं? Glucagon हार्मोन को सिक्रीट करते हैं। Glucagon हार्मोन ब्लड के रास्ते ट्रेवल करता हुआ लिवर्स में जाता, लिवर सेल्स की तरफ जाता है और लिवर सेल्स में Glucagon के रिसेप्टर मॉलिक्यूल्स यानी रिसेप्टर प्रोटीन्स मौजूद होती हैं cell membrane के अंदर, ठीक है। cell membrane के अंदर एम्बेड हुई हुई ऐसे प्रोटीन्स मौजूद होती हैं जो रिसेप्टर प्रोटीन जिसे हम कह सकते हैं, और ये रिसेप्टर प्रोटीन Glucagon को रिसीव करेगी, so it is a Glucagon receptor protein, ठीक है। सो इस केस में हमारे पास Glucagon क्या हो गया? ligand आ गया, राइट। ओके, अब जैसे ही ये Glucagon का मालिक्यूल इस रिसेप्टर प्रोटीन के साथ अटैच होता है तो इनसाइड द सेल कुछ चेंजेस अकर होती हैं, यानी ये एक स्पेसिफिक टाइप की प्रोटीन मौजूद होती है जिसे जी प्रोटीन कहा जाता है, जो बेसिकली जीटीपी को यूटिलाइज करती है और मूवमेंट करती है, ठीक है, शेप चेंज करती है, ठीक है। जीटीपी बेसिकली एटीपी की टाइप है, बट उसमें एडिनोसिन की जगह गवानीन मौजूद होता है। सो जीटीपी या जी प्रोटीन क्या करती है, ये एक स्पेसिफिक टाइप के एंजाइम को एक्टिवेट करती है जो कि cell membrane के अंदर ही एम्बेड हुआ होता है ये एंजाइम, और इसे एडिनाइल साइक्लेज कहा जाता है। ये एंजाइम एक्टिवेट करना किसका काम है? जी प्रोटीन का काम है। और जी प्रोटीन कैसे एक्टिवेट होती है? By the attachment of Glucagon with receptor, ठीक है। यानी इस प्रोटीन के साथ जब Glucagon अटैच होता है जी प्रोटीन एक्टिव हो जाती है। जी प्रोटीन क्या करती है? इस एंजाइम को एक्टिवेट करती है। ये एंजाइम क्या करता है? ये एंजाइम करता है एटीपी को कन्वर्ट कर देता है C A M P, cyclic adenosine monophosphate में ये कन्वर्ट कर देता है एटीपी को, ठीक है। और ये जो सी ए एम पी है, साइक्लिक ए एम पी हम इसे कहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट मालिक्यूल है। इसे सेकेंडरी मैसेंजर कहा जाता है, यानी सेल के अंदर का ये मैसेंजर है, क्योंकि Glucagon डायरेक्टली सेल के अंदर इंटर नहीं हो सकता था। सो Glucagon को चाहिए था कि सेल के अंदर कुछ रिस्पॉन्स एक्टिवेट करना है, सो उसके लिए एक सेकेंडरी pathway एक्टिवेट हुआ है जिसमें एटीपी कन्वर्ट हो चुका है सी ए एम पी, और सी ए एम पी के अंदर अब इंफॉर्मेशन है कि वो Glucagon की इंफॉर्मेशन को ट्रांसलेट कर सकता है बेसिकली, यानी Glucagon का उसे पता है कि फंक्शन क्या होता है और सी ए एम पी उस फंक्शन को परफॉर्म करवाएगा by activating different enzymes, right. So C A M P क्या है? सेकेंडरी मैसेंजर है जिसका काम क्या है? उस मैसेज को आगे ट्रांसफ़र करना, ठीक है। सो ये कैसे परफॉर्म कर रहा होता है ये फंक्शन? यानी सेल के अंदर, लिवर के सेल्स के अंदर काइनेज एंजाइम मौजूद होता है, काइनेज ए एंजाइम उसे कहा जाता है, जो कि इनएक्टिवेटेड फॉर्म में होता है। अब सी ए एम पी क्या करता है? ये उस काइनेज ए एंजाइम के साथ जाकर अटैच हो जाता है। जैसे ही ये मालिक्यूल इस एंजाइम के साथ अटैच होता है तो ये एक्टिवेटेड हो जाता है। क्लियर हो गया। अब जब ये एंजाइम एक्टिवेट होगा तो ये एक और एंजाइम को एक्टिवेट करेगा। सो दूसरा एंजाइम जो सेल के अंदर मौजूद होता है उसे फास्फोराइलेज काइनेज एंजाइम कहा जाता है, जो कि इनएक्टिवेटेड फॉर्म में होता है। सो काइनेज ए एंजाइम क्या करता है, इस inactivated phosphorylase kinase A enzyme को एक्टिवेट करता है। कैसे एक्टिवेट करता है कि ये इस एंजाइम में फास्फेट ग्रुप को ऐड करता है। लेट्स से ये एक फास्फेट ग्रुप है, इसे ऐड करता है। कौन ऐड करता है? काइनेज ए एंजाइम इस फास्फोराइलेज काइनेज एंजाइम के साथ फास्फेट ग्रुप को ऐड करता है। जैसे ये फास्फेट ग्रुप इस एंजाइम के साथ ऐड हो जाता है तो ये इनएक्टिवेटेड फॉर्म से एक्टिवेटेड फॉर्म में चला जाता है। सो ये एक्टिवेटेड फॉर्म में जाने का मतलब क्या है कि ये अब आगे कोई फंक्शन परफॉर्म कर सकता है। सो ये एंजाइम क्या करता है, आगे एक और एंजाइम को एक्टिवेट करता है जिसे ग्लाइकोजन फास्फोराइलेज एंजाइम कहा जाता है। और ये एंजाइम इसे कैसे एक्टिवेट करता है कि ये एंजाइम इसके साथ भी फास्फेट ग्रुप को अटैच कर देता है। जैसे इसके साथ फास्फेट ग्रुप अटैच होता है तो ग्लाइकोजन फास्फोराइलेज एंजाइम एक्टिवेटेड हो जाता है। सो एक्टिवेट होने के बाद ये एंजाइम क्या करता है, ये ग्लाइकोजन जो लिवर सेल के अंदर मौजूद है उसे कन्वर्ट कर देता है इनटू ग्लूकोज, और ग्लूकोज क्या क्या करता है, सेल से बाहर निकलकर ब्लड में एंटर हो जाता है और ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल दोबारा से स्टेबल हो जाता है। सो हुआ क्या कि ग्लाइकोजन फास्फोराइलेज ने ग्लाइकोजन को कन्वर्ट किया। लेट्स से ये ग्लाइकोजन है जो कि मल्टीपल ग्लूकोज के मॉलिक्यूल से बना हुआ है, ठीक है। सो ये ग्लाइकोजन, ये ग्लाइकोजन का मॉलिक्यूल आ गया। ग्लाइकोजन फास्फोराइलेज क्या करता है, इसको कट कर देता है और लेट्स से मैं अब इसे रेड से ड्रा कर रहा हूँ, यानी ग्लूकोज को रिलीज़ करता जाता है और ये ग्लूकोज यहाँ सेल से ग्लू ट्रांसपोर्टर चैनल के ज़रिए सेल से बाहर चला जाता है ग्लूकोज। क्लियर हो गया। सो इस तरीके से हम देख रहे हैं कि सेल सिग्नल्स काम करते हैं। अच्छा, अब आपने देखा यहाँ पर सीरीज़ ऑफ स्टेप्स अकर हुए जिसमें एक एंजाइम दूसरे एंजाइम को एक्टिवेट कर रहा है, दूसरा तीसरे को एक्टिवेट कर रहा है। सो सीरीज़ ऑफ एक एंजाइम एक्टिवेशन का प्रोसेस हमें देखने को मिलता है। सो इस प्रोसेस को सिग्नल ट्रांसडक्शन कैस्केड कहा जाता है। कैस्केड बोलते ही सीरीज़ को हैं, ठीक है। सो सिग्नल क्या हो रहा है, एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज हो रहा है। सो इसे हम सिग्नल ट्रांसडक्शन कैस्केड कहेंगे। ब्यूटीफुल, क्लियर हो गया। अब क्विकली रिव्यू कर लेते हैं ताकि आपको दोबारा समझ आए जा, आ जाए। थोड़ा सा डिफिकल्ट टॉपिक है। Cell signaling हम हमने स्टडी किया कि Cell signaling के ज़रिए हमारी बॉडी कोऑर्डिनेट वे में काम कर रही होती है, यानी एक सेल को अगर किसी इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है तो दूसरे सेल से वो इन्फॉर्मेशन मिलती है और वो सेल अकॉर्डिंगली रिस्पॉन्ड करता है। Signaling की फिर हमने देखा दो टाइप्स होती हैं, chemical signal, electrical signal. Electrical signal nerve impulse को कहा जाता है। Chemical signal में हार्मोन्स और न्यूरोट्रांसमीटर की मदद से सिग्नल ट्रेवल कर रहा होता है। सिंपल मैकेनिज्म हमने समझा कि कुछ सेल्स होते हैं जो सिग्नल को सेंड करते हैं और वो सिग्नल केमिकल की फॉर्म में होता है जिसे ligand कहा जाता है। वो ligand स्पेसिफिक सेल के ऊपर मौजूद रिसेप्टर के साथ अटैच हो सकता है। सो ऐसे सेल्स जिनके ऊपर स्पेसिफिक रिसेप्टर मौजूद होता है अकॉर्डिंग टू that ligand, उसे टारगेट सेल कहा जाता है। और ऐसे सेल्स जिन जिनके ऊपर वो स्पेसिफिक रिसेप्टर नहीं होता उन्हें नॉन टारगेटेड सेल्स कहा जाता है। सो स्पेसिफिक ligand सिर्फ टारगेट सेल्स को ही एक्टिवेट कर सकता है। सो टारगेट सेल पर जब ligand अटैच होता है तो सेल के अंदर कुछ इंट्रासेलुलर रिस्पॉन्सेज एक्टिवेट हो जाते हैं, राइट, जिसमें डिफरेंट टाइप के एंजाइम्स की एक्टिवेशन यहाँ पर हमने देखी। सो, कुछ सिग्नल्स हमने कहा कि शॉर्ट रेंज के होते हैं जैसे कि न्यूरोट्रांसमीटर, और कुछ सिग्नल्स लॉन्ग रेंज के होते हैं जैसे एफ एस एच हार्मोन जो कि पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज़ होते हैं और ओवरीज पर जाकर इफेक्ट डालता है। और इसकी लॉन्ग रेंज में ही एक और एग्जांपल हमारे पास आ जाती है कि पेनक्रियास में Glucagon हार्मोन सिक्रीट होता है अल्फा सेल्स की मदद से, और Glucagon क्या करता है, लिवर सेल्स को इंस्ट्रक्शन देता है कि ग्लाइकोजन को कन्वर्ट कर दो इनटू ग्लूकोज। कैसे ये मैकेनिज्म होता है कि Glucagon का रिसेप्टर, सॉरी Glucagon जिसे हम ligand बोलते हैं, वो रिसेप्टर मालिक्यूल के साथ जाकर अटैच होता है। लिवर सेल्स के ऊपर ये रिसेप्टर मालिक्यूल्स मौजूद होते हैं। जैसे ये अटैच होता है तो जी प्रोटीन एक्टिवेट हो जाती है। जी प्रोटीन क्या करती है, एक एंजाइम एडिनाइल साइक्लेज को एक्टिवेट करती है। ये एंजाइम क्या करता है, एटीपी को कन्वर्ट कर देते हैं इंटू सी ए एम पी, और C A M P secondary messenger के तौर पर काम करता है। ये मालिक्यूल क्या करता है, काइनेज एन काइनेज ए एंजाइम को एक्टिवेट कर देता है। काइनेज ए एंजाइम फर्दर आगे एक्टिवेट करता है फास्फोराइलेज काइनेज ए एंजाइम को by the addition of phosphate group. और जब ये एंजाइम एक्टिवेट हो जाता है, ये एंजाइम आगे फर्दर ग्लाइकोजन फास्फोराइलेज एंजाइम को एक्टिवेट करता है by the addition of phosphate group. और ये एंजाइम क्या करता है, ये ग्लाइकोजन को कन्वर्ट करने की सलाहियत रखता है इनटू ग्लूकोज। और ग्लूकोज में जब ग्लाइकोजन को कन्वर्ट करता है तो ये ग्लूकोज ट्रेवल करती है आउट ऑफ द सेल और ब्लड में जाती है, और ब्लड में ग्लूकोज का लेवल स्टेबल हो जाता है। लेट्स से अगर आपके लिवर सेल्स के अंदर ग्लूकोज के मालिक्यूल ख़त्म हो चुके हैं, बहुत कम हो चुके हैं, सो अगेन यही ग्लूको Glucagon मालिक्यूल क्या करेगा, फिर आपकी सेल्स के अंदर मौजूद जो प्रोटीन्स के मालिक्यूल्स हैं, जो लिपिड्स के मालिक्यूल्स हैं, उन्हें भी कन्वर्ट करने की सलाहियत रखता है इनटू ग्लूकोज। सो उस मैकेनिज्म का नाम डिफरेंट होता है। सो यहाँ पर दो टर्मिनोलॉजीज़ हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। एक टर्मिनोलॉजी आ गई ग्लाइकोजन की कन्वर्जन इनटू ग्लूकोज। सो इस मैकेनिज्म को कहा जाता है ग्लाइकोजिनोलाइसिस, ग्लाइकोजिनोलाइसिस, ठीक है, यानी ग्लाइकोजन की conversion into glucose is called glycogenolysis. और इसके अलावा एक और मैकेनिज्म होता है जिसमें कार्बोहाइड्रेट के अलावा, यानी ग्लाइकोजन के अलावा अमाइनो एसिड या सिंपली हम कह सकते हैं प्रोटीन और लिपिड्स की कन्वर्जन होती है इनटू ग्लूकोज, और उस मैकेनिज्म को कहा जाता है gluconeogenesis, gluconeogenesis. So hopefully enough information आपको मैंने दे दी है। अगर आपको लेक्चर समझ नहीं आया तो दोबारा से देखें, आपको समझ आ जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।